हेलो दोस्तो मैं सलमान से एक स्वागत करता हूँ आप सभी का हमारे यूटूब चैनल दडार्क वर्ल्ड में दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसी जगा के बारे में जैसे दुनिया की सबसे ज़्यादा बूतिय जगाओं में सुमार किया जाता है आज हम इस जगा की है पीछे का रहसे क्या है वो भी जानेंगे तो बने रहे हैं हमारे साथ वीडियो में लाश्ट तक और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें बाजू में बैल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि जब भी हम वीडियो अपलोड करें नियू साथ वेल्स ऑस्टेलिया एतियासिक मॉन्टे क्रिष्टो रियासत ऑस्टेलिया में नियू साथ वेल्स के जूनी इलाके मिश्ते थे इस रियासत को ऑस्टेलिया के सबसे अधिक भूता और डराबनी जगाओं में समार किया गया है इसकी वज़वर्स 1885 में इसके न जर्मार के बाद Monte Cristo का मालिकाना हक कैब्रेल परिवार के पास रहा और ये परिवार वर्स उननेश सोड़ तालेस तक यहां रहा इस दोरान यहां कई अन्होनी घटनाय गटी जिन में से कईयों को अपनी जान भी गवानी पड़ी एक वच्चे का सीडियों से गिर कर वह दुख जिससे यह जगह मनूस माने जाने लगी कहा यह भी जाता है कि Monte Cristo रियासत की रखवाली करने वाले वैक्ति का एक बेटा था जिसका नाम हैरोल्ड था बैपागल था और कभी-कभी हिंसक हो जाता था इसलिए उसे लगवक 40 वर्सों तक एक लोही की चैन से बान कर घर में बं ही उसकी मृत्ति हो गए अंतता लगातार हो रही एनोनी घटनाओं और डराबनी घटनाओं से विचलित होकर क्रेबले परिवार ने वर्स उनने सोटालिस में उस जगह को छोड़ दिया इस परिवार के जाने के बाद भी यहां हो रही आसवाविक मौतों का सलसला नहीं तम कैबरेल परिवार के जाने के बाद इससे किराय पर देने के लिए कुछ लोगों ने मिलकर मौन्टे क्रेश्टो को करीद लिया और वहीं वे सभी रखवाले के लिए बने मकान में रहने लगे परन्तु कुछ दिनों के अंदर ही उनमें से एक की वहाँ आत्या हो गई इस अ सब्सक्राइब करें वीडियो अच्छी लगने पर वीडियो को लाइक जरूर करना धन्यवाद